नमस्कार दोस्तों मैं दोक्टर प्रांशली आपका बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ दोस्तों आज हम बात करेंगे कुलाइटिस के बारे में कुलाइटिस चाप्त आपने बहुत-बहुत सुना होगा दूस्तों यह आपके जो आथ होती है, जिसे हम कॉलन बोलते हैं, उसमें सूजन आने को बोलते हैं. तो आज हम बात करेंगे दोस्तों कि kolitis क्यों होता है, कितने तरहें का होता है, कैसे लक्षड आपको देखने को मिलते हैं, कौन से causes इसके पीछे जिम्मेदार होते हैं और ऐसी कौन सी होमेपेटिक मेडिसिन है, जिसका प्रयोग करके आप अपनी कोलाइटिस की परिशानी को बहुत अत्तक खतम कर सकते हैं तो ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ज़ादा इन्फोमेटिव है, आप इसको अन तक जरूर देखें, और मेरे साथ बनी रहे हैं, दोस्तों तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि कोलाइटिस क्या होता है, मैंने अपने बहुत सारे वीडियो में दोस्तों ये चीज़ बोली है कि अगर किसी वर्ट के साथ आइटिस वर्ट जुड़ा होता है, इसका मतलब इसको हम सूजन यानिकी इन्फलमेशन से रिप्रेजेंट क आपके आथ में जो सूजन है वो बहुत सारे कारणों के वज़े से हो सकती है, अगर मैं इनके काॉजस के बारे में बात करो तो जो उनके में कारण देखने को मलते हैं वो है वाइरल इंफेक्शन, पैरसेटिकल इंफेक्शन या इवन फूट पाइसनिंग जो किसी बाक्ट कि पेशिंग्स में कोलाइटिस बहुत ही आम देखने को मिलती है अब बात कर लेती हूं मैं इनके प्रकारों के बारे में यानि के टाइपस ऑफ कोलाइटिस दोस्तों मैं पूरी डिटेल उनकी नहीं बताऊंगी क्योंकि बहुत लंबा फिर वीडियो हो जाएगा हम आज से कि इनकी बारे में जान लेते हैं कि इतने तरहा का कोलाइटिस होता है तुस्तों जो में अगर मैं क merciful के कोलाइटिस के बारे में बात करू तो यह पांच तरह के अमोमन दर सुना हो गागा बहुत सारे लोगों में यह देखने को मलती है कि अंदर छाले तक बहने लग जाते ह जो पाजसार, जो सयर्ड़ सट्गिंड ड कोलाइटिस इसमें क्या होता है जो स्वीडिटींड सपालाईटीस मिलुषए जीूटीन चोलाइटेरिया में और यहां प्राप्रिशर्ट इसमें इसमें क्या होता है कि आपके इसमें क्या होता है कि आपको डॉक्टर तभी डिफाइन कर पाता है जब अंदर से आपकी आथ के टिशू को लेकर वो चेक करके बताये कि अंदर आपकी जो आथे उनमें सूजन या परिशानी है जो फिप्त है जो टाइप उसको बोलते है अलर्जिक इन इंफिंट कोलाइट यह मेजरली उन बच्चों में देखने को मिलता है जो जस पैदा हुए है या फिर फर्स्ट मन्त ऑफ बर्थ है उनमें अगर जैसे मिल्क से इंटॉलरेंसी होती है या बहुत जादा वो मिल्क स्पिट आउट करते हैं बहुत जादा गैस बनती है उन बच्चों में यह अब्डॉमिनल पेल या डिसकमफर्ट आब यह सीवेयर भी हो सकता है माल्ड भी हो सकता है आपको हालका डिसकमफर्ट पेट में बना रहेए या फिर आपको तेज बर्थ बना रहे है इंग दोनों ऑलिसिट वरिवेल्स करती हैं नेक्स इसके बाद आपते सबसे yada सिम्टम को तेफने को मिलेगे वो ब्लूटंग मिलेग कि अबह जादा गैस बनती सी लगी कि पेट पुला पूला सा लगए अब जानस जाएगा उस को जाएगा आप को जो जा बहुत जादा फ्रीक्वेंट आप जा रहे हैं तो उसमें अपको फ्रीक्वेंट आपको मोशन हो रहा है तो यह डारिया की कटेग्री में आएगा जिसमें अड़िजिस्टेट पूड आ रहे हैं और वार्टरी मोशन आपको आरा है इसके साथ इसके साथ जो सिंटम्स मिलते हैं वो पेशिंग्स में अनेक्स्पेक्टेड वेट लॉस कि एक महीने के अंदर आपका दो से तीन किलो वजन घटने लग जाए आपको एक प्यूकिस्टेशन याने की वॉमेटिंग संसेशन मतली आने जैसी परिशानी बनी रहे है बुखार आए दिन आता रहता हो आपको ठंड लगके बुखार आ रहा हो साथ में आपको ऐसा लग इसके बहुत सारे टेस्टे कोलोनोस्कोपी करा के देखा जाता है या फिर अल्ट्रसांड से भी डॉक्त थोड़ा सा तो समझ जाते हैं कि कोलोंस में सूजन है की नहीं फिर आगे के जो फर्दर निस्टिगेशन से वो किये जाते हैं स्टूल चेक अप कर के देखा जाता है कि जितने भी टाइपस हैं एकसेप्ट जो बच्चो की कटेगरी है उसमें आप मदर टिंचर का प्रयोग ना करें क्योंकि बच्चे जस बॉन है और उनकी परिशानी दीरे-दीरे करके सेटल भी हो जाती है तो उनको देनी के आवशकता नहीं है बाकी की जो केसे से उन सब म करती है अच्छा काम करती है डाइजेशं रेलेटड हर परिशानी के लिए आपका आगर आपों में शूजन से लेकर अगर डाइजेशं भी इंपेर्ड है आपको मोशन भी आ हाइगन यह प्रिक्विपन्ट हो रहा है इन सारे ही कटेगृइ में जिस carbon बहुत अच्छा काम क तीसरी जो mother tincture आपको लेना है दोस्तों वो है गुर्ची mother tincture ये एक बहुत ही specific mother tincture है बहुत अच्छा काम करता है जो colitis की condition होती है इवन ये बहुत अच्छा ulcerative colitis पर ही काम करता है और normal general colitis है उस पर भी बहुत अच्छा काम करता है जो फोर्थ medicine है दोस्तों आपको लेन इसके साथ साथ अगर आपको मुशन में बलड आ रहा है या आपको बहुत सद़ा क्राम हो रहे है तो ये mother tincture उसके बहुत अच्छा काम करता है और फिफ्ट mother tincture आपको लेना है बैप्टीशिया mother tincture आपने मेरे मेरे मल्टेपल वीडियो में देखा होगा आई बीजियो अगर इसा आरहा है तो बहुत ही अच्छा काम करती है करना क्या है आपको आप सभी मेडिसिंस को सील पैक्ट करीद के लाएं और आप एक बड़ी बॉटल लेके आएं इन सभी मेडिसिंस को आप एक्क्वल अमाउंट में मिला के एक बॉटल में रख लें अगर ऐसा फिजबल नहीं हो रहा है बहुत लोगों को बॉटल अवेलिबल नहीं हो पाती है तो आप क्या करें एक चौथाई कप पानी ले और इन सभी की इसमें से पांच-पांच बूंदे उस एक चौथाई कप पानी में डाल ले और आप उसको मिक्स करके दिन में तीन बार लेना शुरू करें कम से कम डेर से दो महिने इसका प्रयोग करें क्योंकि एक तरह का इंफेक्शन है आपको इतनी जल्दे रिकवर नहीं करेगा ये धीरे-देरे करके आपके जो आतों की सूजन है उसको कम करने में मदद करेगा इसके साथ साथ आपको जो आत की जो कंडीशन खराब हो गए थी उसको रिकवर करके एक healthy condition में लाएगा तो आपको कम से कम डेर दो महिने तो मिनमम इसका प्रयोग करना ही है दिन में तीन बार इसका प्रयोग करें खाना खाने के आदी घंटे बार इसको प्रयोग करें तो दूसरी मेडिसिन है नक्स वोमिका 200, आपको इसकी दो गुन रोज रात मेलेनी है, तो यह जो फाइब मेडिसिन जो मदा टिंचर हैं प्लस यह दो मेडिसिन को आप एक साथ कमंड करके कम से कम देड़ दो महने ले, आपको डेफिनेटली बहुत ही अच्छा रिस्पॉंस में कॉस कर सकते हैं, बस दोस्तो आस्ट के लिए इतना ही, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक जरू करें, शेर करें दोस्तों, जादा जादा फ्रिंक्स फामिली मेंबर्स और रिलेटिव्स के साथ, और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को नहीं सब्सक्राइब करें दोस्तों, मिलती हूं इसी तरह के इंफिमेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक्यू सो मच, स्टे सेफ और हल्दी